नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह अपने यूट्यूब चैनल Nirala Construction में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनता हुआ घर का खिड़की लेवल तक का पूरा काम दिखाऊंगा और उसके साथ साथ इसे बनाने में टोटल कितना रुपये का खर्चा आया है इसके बारे में भी पूरा जानकारी देना चाहता हूं। तो अगर आप भी अपने लिए घर बना रहे हो या फिर घर बनाने का अगर प्लानिंग भी कर रहे हो तो इस वीडियो को देखिए, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपको अपना घर किस तरीक़ा से बनाना चाहिए और आपको अपना घर खिड़की लेवल तक बनाने में कितना रुपये का खर्चा आने वाला है। चलिए पार्ट वाइज समझते हैं, आप अच्छे तरीके से समझ पाए इसलिए मैं आपको पहले घर के पीछे की तरफ ले चलता हूँ और वहाँ पे मैं आपको इस घर का कॉलम, बीम और उसके साथ साथ कॉलम में लगे हुए, बीम में लगे हुए रेनफोर्समेंट के बारे में जानकारी दे देता हूँ। ये देखिए, ये सही जगह है जहाँ पे आप इस घर के बीम और कॉलम के बारे में समझ सकते हो। नीचे में आप देख सकते हो कि इस घर के लिए ग्राउंड बीम भी दिया गया है और ये जो लेवल है इस घर का जो फर्श का लेवल होगा, जो घर का फर्श बनेगा वो लेवल है, मतलब जहाँ तक कॉलम का कास्टिंग हुआ है उसके ऊपर इस घर का फर्श रहने वाला है। फिर उसके ऊपर आप देख पा रहे हो कि इस घर का जो काम है वो खिड़की के लेवल तक कंप्लीट हो चुका है। मैं अंदर भी ले जाकर चलूँगा और दिखाऊँगा कि अंदर में किस तरीक़ा से बनाया जा रहा है। सबसे पहले जान लेते हैं इस घर में बने हुए जो कॉलम है उसके बारे में। तो इस घर का कॉलम को 9 इंची बाई 12 इंची का बनाया जा रहा है, जिसमें 6 सरिया का प्रयोग किया जा रहा है। इस तरीके से अगर आप कॉलम बनाते हो तो आप अपने घर को आसानी के साथ 2 से 3 तला तक ले जा सकते हो। देखो 1, 2, उसके साथ इधर 3 और ये 4। जो मेन बार है इस कॉलम का, जिसे 16 एम एम का रखा गया है, और उसके साथ साथ 2 जो और सरिया है, ये जो सरिया आप देख रहे हो ये 12 एम एम का है। टोटल 6 सरिया है, जिसमें 16 एम एम का 4 सरिया और 2 सरिया 12 एम एम का यहाँ पे यूज़ किया जा रहा है। और ये जो आप देख रहे हो, ये जो रिंग है ये 8 एम एम का सरिया के साथ बनाया जा रहा है, जिसे हम लोग टाई भी बोलते हैं। तो इसे 6 इंच की दूरी पे बांधा जा रहा है। इसके साथ साथ आप देख रहे हो कि सिल लेवल तक काम कंप्लीट यहाँ पे हो चुका है, जहाँ से खिड़की देने का काम है वो शुरू होता है, खिड़की छोड़ने का काम स्टार्ट होता है। तो देखिए फर्श के 3 फीट ऊपर तक यहाँ पर तक काम हो चुका है। इसके अंदर भी जाकर चलेंगे, लेकिन उससे पहले इस घर का जो नीचे वाला आप बीम देख रहे हो, जिसे हम लोग ग्राउंड बीम बोलते हैं, इसका साइज़ का बात कर लिया जाए तो 10 इंची बाई 10 इंच का यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे ये बीम को प्रोवाइड किया गया है। इसमें सरिया का बात कर लिया जाए तो 4 सरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है 12 एम एम का। चलिए अब जल्दी से इस घर के अंदर चलते हैं और देखते हैं कि किस ढंग से इस घर को बनाया जा रहा है, क्योंकि अंदर चलिएगा तभी आपको पता चलेगा कि इस घर में आपको कितना बेडरूम देखने को मिल रहा है। इस घर का साइड व्यू, हालांकि इस घर का खिड़की भी बहुत ही अच्छे ढंग से डिज़ाइन किया गया है, वो आने वाला दिन में आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट भी है कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं इस घर के अंदर। तो चारों कॉर्नर पे, मतलब चारों कोण पे आपको इस घर के लिए बेडरूम देखने को मिलेगा, मतलब चार बेडरूम आपको देखने को मिल जाएगा। हालांकि अभी ये जो जगह है ये रास्ता के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि आप देख रहे हो कि ऐसा जगह पर घर बनाया जा रहा है जहाँ पे सीमेंट वगैरह रखने के लिए जगह नहीं है। मैं भी आपको बताऊंगा कि इस घर का जो मेन एंट्रेंस है वो कहाँ पे होने वाला है। तो देखिए जैसे जहाँ मैं अभी खड़ा हूँ ये पहला बेडरूम है, उसके साथ साथ ये पीछे वाला कॉर्नर पे दूसरा बेडरूम, उस कॉर्नर पे तीसरा बेडरूम, ये देख सकते हो। और बीच में इस घर के लिए किचन के लिए जगह छोड़ा गया है। तो देखिए ये है तीसरा बेडरूम, ये है इस घर के लिए दूसरा बेडरूम जहाँ पे खड़ा हुआ पहला बेडरूम। ये है हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया, ये देख सकते हो हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया है। और इसके साथ साथ आप उधर देख सकते हो तो आगे के साथ तरफ भी वो चौथा बेडरूम है। और ये जो जगह है इस घर के लिए सीढ़ी रूम है, जिससे अभी स्टोर रूम के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे सीमेंट वगैरह रखने के लिए जगह नहीं है। तो जैसे ही ये आगे का काम कंप्लीट होगा उसके बाद यहाँ पे सीढ़ी का निर्माण किया जाएगा और उसी से सीढ़ी के जो लैंडिंग होता है उसके नीचे से इस घर का मेन एंट्रेंस होने वाला। यहाँ पे आपको एक छोटा सा रूम देखने को मिल जाएगा। तो चार टोटल यहाँ पे रूम बनाया जा रहा है और उसके साथ साथ हॉल भी है, डाइनिंग एरिया भी है, किचन भी है, उसके साथ साथ सीढ़ी भी आपको आने वाले दिन में देखने को मिल जाएगा। काम का बात किया जाए तो देख सकते हो कि सिल लेवल तक, मतलब जो घर का खिड़की का लेवल होता है वहाँ तक कंप्लीट हो चुका है। फर्श से तीन से साढ़े तीन फीट के आसपास के ऊपर तक काम हो चुका है। और ये देख सकते हो जैसे जैसे ब्रिक वर्क होगा, जो पार्टीशन वाल होगा घर के अंदर वाला वो पाँच इंच का होगा और जैसे जैसे होगा पार्टीशन वाल वैसे वैसे मैं आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूँगा। अगर आप मेरा पुराना भी हो रहेंगे तो आपको पता होगा कि पहले भी मैंने इस घर का वीडियो डाला हुआ था और इसके बारे में पूरा जानकारी आप लोग को दिया हुआ था। अब चलिए चलते हैं और जान लेते हैं कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा है वो आया है। तो आपने काम अब तक देख लिया है। इस घर के मकान मालिक के अनुसार इस चार बेडरूम वाला घर को अब तक बनाने में तीन लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास में खर्चा है वो आ चुका है। काम आपके सामने है। जिस परिस्थिति में इस घर को बनाया जा रहा है वहाँ पे एक लाल ईंट का कीमत आठ रुपये है और एक बोरा सीमेंट का कीमत तीन सौ सत्तर रुपये के आसपास में अभी चल रहा है। तो आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि आपको अपने घर को खिड़की लेवल तक बनाने में कितना रुपये का खर्चा है वो आ सकता है। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि स्टेप वाइज मैं आप लोग के लिए वीडियो लाता रहूँगा। आपको मैंने कॉलम और बीम के बारे में बताया कि ये हैवी स्ट्रक्चर के साथ इस घर को बनाया जा रहा है और तीन से चार तला तक आसानी के साथ इस कॉलम पे इस घर को ले जाया जा सकता है। इस घर में टोटल तेरह कॉलम का इस्तेमाल किया जा रहा है। तो बहुत ही जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार। और इसके साथ साथ बता दूं कि स्टेप वाइज वीडियो इस घर का आते रहेगा, आप लोग का और भी ज़्यादा हेल्प होते रहेगा। बहुत जल्द मिलते हैं।